दोस्तों कि आप जानते हैं बदलते मौसम में आपकी त्वचा को एक्स्ट्रा देखभाल की जरूरत होती है जी हाँ दोस्तों इस बात को बिल्कुल ना भूलें कि हर मौसम में आपकी त्वचा बेहतर तरीके से देखभाल मांगती है आईए जानते हैं ऐसी ही कुछ जानकार नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है पूर्वी ब्यूटी और फैशन में से आप अपनी तवचा को कई तरह के उप्टन लगाकर इन से चुटकारा पा सकते हैं तवचा की देखभाल के लिए कुछ बातों का खयाल रखना चाहिए जैसे गर्मियों के समय में दिन में दो बार नहा सकते हैं नहाने के लिए माइल्ड शैंपू का या साबुन का इस्तमाल करें पीट पैरों की एडियां जादा जहां मैल जमता है वहां की सफाई का ध्यान रखें तवचा को तेजी से रगड़े नहीं रात में सोने से पहले अपनी क्रीम अपने चेहरे पर अपनी बॉड़ी पर लगा सकते हैं साथ ही पानी जादा पिए ये हर मौसम में आपकी तवचा को जमा बनाने में मदद करेगा तो दोस्तों नोट कर लीजिए कुछ आसान से टिप्स जिससे आप अपनी तवचा की देखभाल कर सकते हैं वो भी आसान तरीके से आपकी जीवन शैली और खान पान आपकी तवचा को प्रभावित करती है जंक फूड आपकी तवचा को डल बनाता है इसलिए खाने पीने का विशेश ध्यान रखने की जरूरत है धूप में जब भी निकले संस्क्रीन इस्तमाल करें अपने चेहरे को ग्लो देने के लिए फेशियल भी करवा सकती है लेकिन याद रखें कि फेशियल क्लिंजिंग या ट्रीटमेंट ये कौन सा आपकी लिए बहतर है हरी सबजियों के पानी से चेहरा धो सकती है इससे भी चेहरे पर चमकाती है युवा लड़कियों को फेशियल करवाने से बचना चाहिए लेकिन वो पील ओफ करवा सकती है या फिर क्लिंजिंग करवा सकती है चेहरे को चमकाने के लिए आप फेश मास्क का प्योग कर सकती है इसे आप घर पे भी बना सकती है जैसे कि गर्मियों में आप मुलतानी मिट्टे और खीरे का रस्क मिला कर मास्क बना सकती है ये आपके चेहरे को ठंड़क देगा, पॉश्टिक भोजन करें, अपने लाइफस्टाइल को बदलें, जल्दी सो कर उठें, रात को जल्दी सो जाएं, इससे आप फ्रेश महसूस करेंगी और हेल्दी रहेंगी, नींद पूरी लें, तनाव मुक्त जीवन जीएं, तीन से च कुछ आसान सी टिप्स, जिनने आजमा कर, आप अपने चेहरे की त्वचा की देखभाल कर सकती हैं, इसी तरह की सेहत से जुड़ी जानकारी के लिए जुड़े रहें, पूर्वी ब्यूटी और फैशन टिप्स के साथ.